खबर असम से जहां के सीम हिमंत विश्वर्मा ने आज जनता भवन जाकर कारिभार सम्हाल लिया और कहा कि हम असम के रिकास के लिए प्रतिबद्ध हैं गोहाटी में कल शपत ग्रहन के बाद आज असम के मुख्य मंत्री हिमंत विश्व सर्मा ने जनता भवन जाकर अपना पदभार संभाला इससे पहले हिमंत भारती जनता पार्टी के मुख्याले पहुंचे जहां गर्म जोशी से उनका स्वागत किया गया इसके बाद उन्होंने पत्रकारों को संभोधित किया और कहा कि असम के लोगों ने हमें आश्रवात दिया है और हम असम के विकास के लिए संकल बद्ध हैं कई दिनों तक चली माथापच्ची के बाद हीमंत बेशो सर्मा के असम के नए मुख्यमंत्री बनने का रास्ता साब हो गया गोहाटी में बीजेपी विधायकों की बैठक में उनके नाम पर मुहर लग गई इससे पहले सीम सर्वनन सोनेवाल ने राजपाल जगदीश मुखी को अपना स्तीफा सौप दिया था गोहाटी के लाइब्रेरी ओडिटोरियम में बीजेपी के नव निर्वाचित विधायकों की बैठक होई थी इस दोरान केंद्रिय परवेक्षक के रूप में कैबिनेट मंत्री नरेन सिंग तोमर के अलावा अरुन सिंग, बील संतोष और बीजे पांडा भी मौझूद थे विधायक दल की बैठक में हिमंत बिश्व सर्मा को नेता चुना गया था